Hello everyone, welcome to Rankers भारत और जैसे के आप देच सकता इसके जोड़े में डिसकस करेंगे WPA 2024 का Physics का यार Do or Die chapters क्या होने वाला है इसके साथ मैं आपको डिसकस करूँगा कि यार Expected Difficulty इस साल के लिए कैसा हो सकता है paper pattern के बारे में थोड़ा सा discuss करेंगे कुछ थोड़ा study plan आपको मैं बता रहा हूँगा एक strategy video हमारे पास में होने वाला है इसका लावा मैं आपको बताना चाहाँ को जितुपी सारे बच्चे rankers भारत चैनल को पहली बार discover करे हो WPGA 24 के लिए free crash course हमारे YouTube चैनल के अंदर में ही चल रहा है तीनों अलगले faculties आपके लिए physics, chemistry, maths individually पढ़ा रहा है मैं आपको chemistry पढ़ा रहा हूँ मैं आपको अधरा चाहँगो जो physics पढ़ा रहा हुए है हमारी batch का student था हमारे पास में test series mentorship batch चल रहा है जो ही है आपको यहां पर physics भी पढ़ा रहा है हमारे batch के अंदर में ठीक है जो हमारा free crash course चल रहा है इसके लिए official आपका WPGA PYQs को उठाके concepts और tricks दोनों चीज़ का demonstration आपको दिखाया जा रहा है यह जो 3.4 batch है इसके अंदर में आपको 10 part test देखने को मिल जाएगा इसके अलावा आपको 5 full mock test देखने को मिल जाएगा जो कि official WPGA pattern का full mock test है part test भी पूरा official pattern में होता है with answer key with solution आपको मिल रहा होगा सारा चीज़ solution के साथ में answer keys के साथ में ठीक answer keys के साथ में आपको मिल रहा होगा इसके साथ में आपको 1000 plus questions जो है सिर्फ और सिर्फ ट्रिक्स लगाने के लिए जाएगी इसके अलावा आपको बहुत सारे mixed questions ठीक है chapter wise questions आपको अलग अलग तरीके से दिया जाएगा जो कि आप practice कर सकते हो ऐसा practice PCM question आपको दिया जाएगा और साथ में आपको mentorship patch के अंतर में मेंटर्स आके बात करेंगे और मेंटर्स कौन ही है 700 बच्चा था न 710 बच्चा इन्हीं से याँ लोग को हम लोग मेंटर्स बना के पुलाते हैं और कुछ लोग जादपुर में पढ़ रहे हैं कुछ लोग different college में आठीक है मैं ऐसे बता नहीं सकता कौन से college में सारे college में student है हमारे ठीक है ना आप एकदम जादपर university से ले करके एकदम नीचे वाले college में चले जाओगे सारे college में हमारे batch के बच्चे हैं ठीक है ना 700 बच्चा में समझ सकते हो हरे college में थोड़ा सोड़ा बच्चा पहुत चुगा है आज तक ठीक है तो इस 3.0 batch चल रहा है मैं चाता हो कि यार आप लोग इस batch में आओ prepare करो and इसके साथ में जो आपका mock test के वो है रिक्दम बहुत तगड़े तरीके से question paper बना के आपको दिये जाएंगे आप बहुत अच्छे से practice करो इसके साथ में मैं आपको बतामगा बहुत अच्छा mentorship session चलता है ठीक है इंडिया का most trusted batch इप इछले 2 सालों में 700 plus बच्चा ने support दिखाया और इससे पहले हमारे चैनल के subscribers भी कम थे छोटा चैनल था धेरे देरे चैनल भी grow कर रहा है तो इससे पहले ही इतने बच्चे इन्रोल कर लिए तो इससाल expectation है कि इस बार इटसल 500 plus बच्चा हमारे batch में इन्रोल करेगा WBJE 2024 का ठीक है 100 plus students अलेडी prepare करें WBJE का batch के अंदर में इसके साथ में मैं आपको बताना चाहूँगा कि या exam pattern क्या हो सकता है हो सकता है ही होता क्या है यहां पर देखो कि category 1 में आप 30 questions पूछा थे 30 marks का ठीक है negative marking का सीन तो रहा बता दूगा कि यह माइनस 0.25 जो इस पीछले वीडियो भी बताया था maths में यह पे आप यहां देख सकता हो – 0.5 आपका negative marking होता है ठीक है और यहां पर आपका कोई भी negative marking नहीं होता है एक जीरो नेगतिव मार्किंग गलत करने पे भी नेगटिव मार्किंग नहीं है तो यह आपका paper होता है, 5 question यहाँ पे category 2 में, 5 question ही तर, 45 question, 50 marks का paper यह simple सा आपका fund आए, ठीक है, इस batch में enroll करने के लिए एक चीज बताना आप भूल गया क्लिया, description में link दिया हुआ है, आप link को click करका automatically अपने details fill up करो, फटा-फट enrollment complete करो, within 3 hours हमारे team के तरफ से आपको add कर लिया जाए था, 2022 में देखो जाए, physics paper उतना भी hard नहीं आता है, ठीक है, थोड़ा moderate level भी आता है, moderate level भी आता है, 2023 में भी मोटा-मोटा moderate level भी आया था, ठीक है, moderate level भी आया था, कुछ बच्चों को moderate लगता है, कुछ बच्चों को moderate to hard लगा था, ठीक है, 2023 में भी और 2022 में भी, ठीक तो इससब chemistry जितना मैं analyze कर रहा हूँ एजी टू moderate आईगा क्यों मैं बता रहा हूँ क्योंकि जितना मैं analysis कर रहा हूँ हमारा पूरा team मैं analysis करी और यह जो chapters बताने माला हूँ यह यार हमारा जो team है आपके भहिया दीदी लोग जो जो डिफरेंट कॉलेज में पर रहे यह यह को crack करके वही जोग यह सब चीज करते हैं हमारे team के अंदर में तो मेरा prediction है और हमारे team का पूरा prediction है इस बार जो हमने चीज़े analyze किया analysis करने के बाद यह prediction है कि आप math का paper हर साल tough होता जा रहा है और physics chemistry में कई ना कई questions जो है easy आर है easy के तरफ ही जाता जा रहा है थोड़ा थोड़ा level physics chemistry में down हो रहा है और math का level थोड़ा थोड़ा बढ़ आए तो यह आपके लिए make sure करना बहुत important है कि आप physics chemistry यह दोनों subject को base बना के जाओ अच्छे से अगर आप एक math में average बच चाओ, below average बच चाओ तो physics chemistry में आपको minimum minimum 50-60 number तो उठा ही लेना है कि भाई 50 number physics chemistry दोनों मिला के उठा लिया 50, 55, 60 number तो इसका लावा math में आपका 25, 30, 30 जितना है आपका 80 number plus हो गया मतलब जादपुर निवर्टी तो ऐसे ही मिल जाएगा कि 65 number पे भी आपको decentralized के अंदर में जादपुर मिल जाता है 60, 65 में home state quota का बात करो तो अगर आपका 80 number है तो home state quota लगा के आपको बहुत तगड़ा college हो जो तगड़ा branch मिल जाएगा जादपुर के अंदर में जादपुरता आपको 60, 65 में भी मिल रही आजकर ठीक है और अगर आप बहार से आरे हो ओल इंडिया कोटा से आरे हो थोर से competition जादा होता है तो आप भी target रखके चलो कि या 90 mark सब target रखके चलो 90 mark सब आपको आपको आजाता है तो जादपुर अराम sentry कर जाओगे अच्छा मोटा मोटा अच्छा एक branch आपको मिल जाएगा ठीक है बागी 100 प्लस जो ला रहे है उनको तो या definitely अच्छा branch मिलेगा अगर आप home state से 110 ला रहे हो तो आपको guaranteed IT मिल जाएगा ठीक है जादपुर IT मिल जाएगा ठीक है ना तो यह हमारा difficulty and pattern का बाद गया अब आते हैं do or die chapters पर ठीक है एक दो आता है आपका electrostats ठीक है electrostats दूसरा आता है आपका क्या है magnetism ठीक है magnetism तीसरा क्या है तीसरा है आपका electromagnetic induction एक three master chapter होता था जो बोर्ज में आता था electromagnetic induction plus 12 का यह तीन पार्ट आपका जो बच्चे 12 अभी recently दिये हो आपने यह सब चीज पढ़के रखा हुआ है और यह तीन चैक्टर सबसे important है ठीक है इसके अलावा आप इससे के साथ में बोटा मोटा modern physics को आप modern physics को जोड़ दो ठीक है अराम से परसेंट दब का फेपर 35 से 40 परसेंट यहां से कौन आ जाएगा ठीक है इसके अलावा आप क्या कर सकते हो 11 का कुछ पार्ट जोड़ना है 11 का पार्ट में आप क्या जोड़ सकते हो यह थर्मोडानेमिक जोड़ सकते हो ठीक है most important में इसके अलावा आपको बताना च लेकिन यह थो चार पार्ट बताया सबसे पहले चार पार्ट सबसे पहले आपको उपड़ना है इसका लावा क्या important है जैसे कि आपका rotation, rotation mechanics, rotational mechanics इसका लावा क्या important है 12 parts है आपका optics लेकिन यह सब lengthy part है, lengthy part जिससे आपसे question उतना जादा आ नहींगा, अब trend analysis करके देखोगे तो और मोटा मोटा आपका current electricity हो गया, current हो गया, आपको series parallel का question देगा, कर्चा असला बगिरे का question देगा कुछ, इसका लावा आप मोटा मोटा देख सकतो capacitance, capacitance हो गया, तो यह आपका कुछ chapter है, sentence, तो यह आपको मोटा मोटा कुछ chapter है, जो आपको करके जाने है priority के साथ हो, यह जो पार्ट को यह अच्छे से तयार कर लो, यूदि physics plus chemistry दोनों को अगरा बहुत तगड़ा preparation करके जाओगे, तो यहार आपका maths अगर थोड़ा सा tough के level पर paper आता है, ठीक, थोड़ा heart side में आता है paper, तो यह दोनों चीज आपको balance करा देगा, physics and chemistry, balance करा देगा, in the sense कि आपको math ले लेकर के चलना ही है, इसको base बना के चलना ही है, इसको base बना के चलना ही है, पिक average बच्चा हो math में, ठीक है, जिनका math बहुत तगड़ा है, आप J main, J advanced level का math बहुत अच्छा कर जाए हो, तो आपका WPG math ठीक ठागी जाएगा, च्छा ही आगा, मोटा मोटा, तो आप इस math बहुत अच्छा प्रिपेर कर देऊ है, तो यार वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, थोड़ा थोड़ा जो डूरड़ा जो डूरड़ा चैप्टर से, इसको अच्छे से कर लेना है, ये 5 पार्ट आप अप अच्छे कर लेना, और साथ में आप chemistry बी कर दोगे, तो मोटा मोटा expected है कि आपको 40 नमबर ना आराम से मिली जाएंगी, इधर से आप 60 नमबर लाट, इधर से 40 नमबर होई गया, होमस्ट कोटम आइटी आपको मिली गया, तो overall मैं आपको इस तरीके से कुछ प्रिपेरेशन करना है, जिन बच्छे को बैश के अंदर में प्रिपेर करना है हमार description में link दिया हुए, फटा-फटा करके enrollment complete करो, यह एक छोटा सा video था, जिसका मैं कुछ important चीज़े आपको बता दिया, strategy यही बोलूँगा, क्या हमारे free crash course के अंदर में आप prepare करो, अच्छे से concepts बहाँ पर सिखाय जा रहे, question के through ही आपको concepts सिखाय जा रहे, बस theory नहीं पढ़ा सीखोगे question को कैसे approach करना है, तो यार exam होल वाला mindset आपका बनेगा, हम लोग इसलिए questions कितरू ही आपको सिखा रहे, तो वो technique मुझे लगता है कि जादा अच्छा approach है, आप अच्छे से prepare करो, तब तक के लिए कोई भी जरूरत हो आपको comment करके बताना, कुछ भी doubts है comment करके बता झाला में अच्छा है